कि सीमा हैदर को सजा दिलाने के लिए उसके पाकिस्तानी पति गुलाम हैदर ने मोर्चा खोल रखा है। ग्रेटर नोएडा की अदालत ने उसे अगले महीने पेशी के लिए बुलाया भी है, लेकिन इस बीच गुलाम के बारे में एक दावा किया जा रहा है, उसकी नई तस्वीर सामने आई है। अब ये सवाल है कि क्या वो गुमराह करने की कोशिश कर रहा है? ये पूरा मामला क्या है, आइए आपको एक रिपोर्ट दिखाते हैं।
सीमा हैदर का पहला पति गुलाम हैदर इन दिनों पाकिस्तान में रह रहा है। वो सीमा और सचिन के खिलाफ कानूनी लड़ाई लड़ रहा है। लेकिन क्या गुलाम हैदर सभी को गुमराह कर रहा है? जो गुलाम खुद को प्रताड़ित बताता रहा है, क्या उसका विक्टिम कार्ड का सच बाहर आ चुका है? गुलाम लगातार कहता आया है कि वो सीमा और सचिन को जेल भेजेगा और अपने चारों बच्चों को पाकिस्तान ले जाएगा। लेकिन पाकिस्तान से आई एक तस्वीर कई सवाल खड़े कर रही है। सीमा कहती आई है कि गुलाम ने 4 सालों तक अपने बच्चों का हालचाल नहीं जाना। वो परेशान करने के लिए सारे हथकंडे अपना रहा है। क्या गुलाम हैदर सबकी आंखों में धूल झोंक रहा है? गुलाम हैदर की ये नई तस्वीर सामने आई है जिसमें वो एक बच्चे के साथ दिखाई दे रहा है और दावा किया जा रहा है कि ये बच्चा गुलाम हैदर का ही है। सीमा से पहले गुलाम हैदर ने एक और शादी की थी और ये उसकी पहली पत्नी का ही बच्चा बताया जा रहा है। गुलाम हैदर की जब सीमा से शादी हुई थी तो उसने पहली पत्नी को छोड़ दिया था। क्या पाकिस्तान आने के बाद गुलाम अपनी पत्नी के साथ रहने लगा है? अब जब वो अपनी पहली पत्नी और बच्चों के साथ रहने लगा है तो फिर बार बार सीमा हैदर के बच्चों की कस्टडी की दुहाई क्यों दे रहा है? सीमा कहती आई है कि अगर गुलाम को अपने बच्चों से प्यार होता तो वो उनसे पहले मिलने क्यों नहीं आया? क्या उनसे बात नहीं की? क्यों उनसे बात नहीं की? सवाल ये भी है कि अगर गुलाम को सीमा के बच्चों की कस्टडी मिल भी जाती है तो वो बच्चों को किस हाल में रखेगा? गुलाम हैदर सीमा और सचिन को सजा दिलाने की कसम खा चुका है। उसे अगले महीने की 10 तारीख को भारत की अदालत में पेश होना है। ग्रेटर नोएडा की सूरजपुर सेशन कोर्ट ने गुलाम हैदर की गवाही देने के लिए नोटिस जारी किया है। गुलाम हैदर ने सीमा और सचिन मीणा पर धोखाधड़ी का केस किया है। कोर्ट ने गुलाम को सारे दस्तावेज और सबूत पेश करने को कहा है। अगर गुलाम हैदर के आरोप साबित हो गए तो सीमा और सचिन के लिए मुश्किलें बढ़ सकती है। वहीं गौतम बुद्ध नगर की फैमिली कोर्ट ने seema haider, sachin meena, वकील एपी सिंह, शादी कराने वाले पंडित को 27 मई को हाजिर होने को कहा है। गौतम बुद्ध नगर के अतिरिक्त एवं जिला सत्र न्यायाधीश ने गुलाम हैदर याचिका को स्वीकार किया था, जिसके बाद अदालत में पेश होने का आदेश सुनाया गया था। गुलाम हैदर ने दावा किया है कि वो 10 जून से पहले भारत आ जाएगा।
हालांकि उसने तारीख नहीं बताई है। उसका कहना है कि वीजा मिलते ही वो भारत आ जाएगा। गुलाम हैदर ने सीमा के साथ भारत आए नाबालिग बच्चों के धर्म परिवर्तन पर भी सवाल उठाया है। गुलाम का कहना है कि सारे सबूत सीमा के खिलाफ हैं और वो उन्हें अदालत में पेश करेगा। गुलाम कहता है कि उसे भारत की न्याय व्यवस्था पर पूरा भरोसा है और सबूतों के दम पर सीमा और सचिन मीणा का कानून से बचना नामुमकिन हो जाएगा। फिलहाल गुलाम हैदर की नई तस्वीर ने सोशल मीडिया पर हलचल तेज कर दी है। Bureau report, news 18।